तो हम कैसे करेंगे इस कुश्चन को थोड़ा समझने ही कुश्च करते हैं इस तरीके से लिखा आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो number second वाला होगा मतलब first number given है that means 6 2 by 9 यह first number है and why what number वो second number है तो 6 2 by 9 को divide करना है किसी एक second number से let number is x वो हमने x मान लिया तो 6 2 by 9 divide by x and result will be 4 2 by 3 तो देखते हैं हमने कैसे किया इस question को solve देखो let by x वो number हमने x मान लिया तो 6 2 by 9 divide by x is equal to 4 whole 2 by 3 अब इसको हम क्या करेंगे fraction में convert करेंगे यह mixed fraction में है इसको fraction में कर लेते हैं 9 6 जा 54 and 2 56 56 upon 9 9 की हमने 6 में multiply की and उपर 2 को add कर दिया तो 56 upon 9 अब क्या किया जो divide का sign है इसको multiply में convert करते हैं जब हम इसको multiply में convert करते हैं तो क्या करते हैं इसके बाद number होता है उसका reciprocal लेखते हैं तो x का reciprocal क्या होगा 1 upon x ओके तो multiply 1 upon x is equal to इसको भी fraction में convert कर दो 3 4 जा 12 and to 14 12 and to add कर दिया 14 upon 3 अब हमको क्या करना है x की value को find out करना क्योंकि हमने number क्या माना था x हमने x से divide किया था हमने ये माना था तो x की value हमें find out करनी है तो देखो 56 upon 9 ऐसे ही आ गया अब हमें जो x की value find out करनी है तो इसको equal के एक तरफ ले जाओ और कोशिस करो कि अखिला यही जाए ठीक है तो इधर क्या है equal के अभी देखो left side में है ये 1 upon x जब हमें इसको right side में लेकर जाएंगे तो इसका reciprocal लेख देंगे that means x upon 1 right side में क्या है 14 upon 3 है जब हम इसको left side में लेकर आएंगे तो इसका reciprocal लेख देंगे left में 3 upon 14 जब हमें 14 upon 3 का 3 upon 14 and 1 upon x का x upon 1 हमने ऐसा क्यों किया देखो हम हो सकता था 1 upon x को यहीं रहने देते और 56 upon 9 को right में ले जाते 9 upon 56 कर देते लेकिन हमें answer में फिर x की value को उपर लेकर जाना पड़ता निमरेटर में क्योंकि हमें 1 upon x की value नहीं find out करनी है हमें x की value find out करनी है तो मैंने क्या किया x को मैं right side में ले गया हूँ इससे x उपर आ गया numerator में आ गया x upon 1 हो गया तो अब क्या left side में जो भी part बचा है इसको solve परके जो भी आएगा वही answer हो जाएगा तो देखो 14 से 56 को कितने times जाएगा 4 times ठीक है 14 fold जा 56 and 3 से 9 को divide कर दो 3 3 से 9 तो आँसर आ गया 4 upon 3 4 upon 3 को mix fraction में लिख देंगे हम that means divide करेंगे 4 को 3 से तो 1 time जाएगा and 1 remainder so 1 whole 1 upon 3 is answer ओके so I hope यह question आपको समझ में आ गया होगा अब कुछ ऐसे ही questions मैंने आपको दिये हैं आपकी practice के लिए so first question is why what number should 9 4 upon 5 be multiplied to obtain 4 तो यह question है अब देखो why what number इस number को आप first या second multiply में कोई फराक नहीं पढ़ता कि आप first मानते हो second लेकिन जैसे मैंने बता है कि अगर y लग रहा है तो इसको second नहीं मान लेना तो आपकी choice है ऐसे कर सकते हो कि 9 whole 4 upon 5 multiply x is equal to 4 इस तरीके से क्यों मनाना हम आप multiply यह divide नहीं है तो इस question को solve करना है अब आपको x की value find out करना फिर and question 2 the product of 2 number is 15 whole 5 upon 6 if one of the number is 6 whole 1 upon 3 find the other तो दो number का product दे रखखा that means result right and left side में एक number यह दे रखखा है 6 whole 1 upon 3 and product that means multiply करने के लिए हम मान लेंगे suppose x से multiply करते हैं तो 6 whole 1 upon 3 multiply x is equal to 15 whole 5 upon 6 इस तरीके से question बना सकते हो आप और अपने method से भी कर सकते हो तो answer जो भी आए उसको comment section में लेकर आपको answer बताना है दोनों questions का and I hope आपको यह दोनों questions आप सही कर पाओगे क्योंकि आपको इसने पहला वाला questions समझ में आ गया होगा so अगर वीडियो अच्छी लगए हो तो like, share and subscribe जरूर करना and thank you